गुद मॉर्निंग स्टूडेंस चलिए आज फिर एक नए मल्टिपल चॉइस को अपन कड़ते हैं और अपन पढ़ते हैं कि यह किस तरीके से जो है अपना होगा पहले देखें वू बॉस्ट लाइक एनी अदर पेजिंट पूर और इमासियेटे इसमें नाम दे रखें कि कौ अपन सा एसा एक पेजन था शेर क्रॉपर जो कांधीजी के पास आया था इंडिको शेर क्रॉपर था और उसने पीछे पढ़ गया था रेजिल्यूट था चलिए आप उस पेजन का नाम बताना है देखें जेबी क्रिपलानी प्रफेसर थे मात्मा कांधी के पास वो आया थ राजकुमार शुकला और महादेव अब राजकुमार शुकला ही वो पेजन था आंसर तो इसका राजकुमार शुकला है लेकिन महादेव कौन थे ये भी प्रशन एक बन सकता है तो महादेव वो व्यक्ति थे महावित देव दिसाई जिने जब चंपारन के अंदर उन्होंन नेक्स्ट फिरोजाबाद इस फेमस वार नॉर्मली यह सब बच्चों को पता है प्लीज यह याद कर लीजिए यह कहीं दफा आता है फॉर मिरर्स आइने साइकल यानि की आप साइकल समझ गे अंकलिट्स का मतलब होता है पाईजेब या ग्लास बैंगल्स यह ग्लास बैंगल इसके लिए मशूर था ठीक है और विच लेग डिद डगलस गो टू एंड इस वाट फियर कॉंसी एक जब उन्होंने सब सीख लिया इंस्ट्रक्टर ने उनको सब सिखा दिया तो कॉंसी वाली जील में गये थे वर्थ नहीं वेंट होई नहीं नहीं वेंट होई नहीं सकता कहा जो है मिला थे वो जब वो उनको बचाया गया था नियर दपूल पूल के पास में इन दपूल जब उनको बचाया गया तो वो पूल में थे यह तो होई नहीं सकता अंसर इन था हॉस्पिटल या इन रूम इसका उत्तर होगा नियर दपूल और एक और मैं आपको बात प निकालकर उनको वो पूल के पास में लाए थे दग्रॉफ्टर वर्क्ट एक्ट रेमसेजो आइरन मिल शॉप शोरूम या वोड वो आइरन मास्टर का जो था मिल में काम करते थे क्रॉफ्टर तो इसका अंसर होगा मिल नेक्स्ट आते हैं अपन यहां पे थे कि इन हुस हाउस शॉब जस्टिड़ गांधी जी स्टेट आट मुझास अब जीशल आऊसर और् वो थे वहशआ हैं फोड किермिन डिकेत्न में बिल थे उनीके घर वो रहते the poetess became worried when she looked at her mother's ashen face pale and sickly body ashen face यानि जैसे अबलकुल भुजा हुआ सा बहुत विमार कमजोर सी body both A and B none of these इसका उत्तर है both A and B जाधा तर जब भी अपन multiple choice questions में अभी तक करें हूँ जाधा तर उसका answer both A and B आ रहा है यह हमेशा answer तो नहीं होगा यह लेकिन आप कोशिश करें जाधा तर यह होगा जब दो points देते हैं तो उसको check करके आप करें of twisted bones reciting of father's nulled disease यह एच नहीं है एन है null disease means the boy inherit twisted bone from his यहां पी clear father तो यहां पर अपन का उत्तर ही father होगा तो answer father अप्लिज इसको देखिए इसको देखिए और यहां पर सीधा लगा दें कि उसके जो टेड़े मेड़े जो थे वह किसके थे father से तो यह वाला इसका उत्तर होगा which of these line is from a thing of beauty its loveliness increases बढ़ती है to see you soon amma at the back of the dive class on jennifer tiger तेखो यह सारे जितने भी है see you amma kamala das ki my mother at 66 aunt jennifer tiger यह अपनी aunt jennifer tiger वाली poem में से at the back of the dive class यह elementary school है इसका उत्तर यह वाला होगा its loveliness increases a thing of beauty is a joy for ever वाला let's not speak in any letter word sentence language हम बोलते किसमे है भाशा में तो इसका उत्तर होगा language answer यह keeping quiet वाले lesson पैबलो नरूडा की जो है poem उसमें जब भी मैं आपसे multiple choice questions बता रही होती हूं तो मैं उसमें कहीं सारे आपको और भी बता देती हूं जैसे मैंने अभी बोला keeping quiet फिर मैंने यह भी बताया कि पैबलो नरूडा ने जो है लिखा है वो पोईट है तो आप इनको याद करें चलिए अब अपने दो और प्रश्न है इनको टर्न करते हैं let us see to what does the poet not compare stillness वो किससे compare stillness करते activity, inactivity, total inactivity, passivity इन्होंने का कि poet क्या compare कर रहा है stillness से तो stillness का मतलब होता है बिल्कुल चुप रहना वो कहते बिल्कुल सब को छोड़ दो देखो activity, inactivity तो सही है लेकिन वो कहते total inactivity, total यानि पूरी तरीके से आप काम करना छोड़ दे तो इसका answer total inactivity ही होगा morning found the town of Moti Hari, black with, यहाँ पर यह एक line है कि जब वो उनको पकड़के लेकर गए और उनको जो है गांदी जी को वहाँ पर magistrate ने कह दिया आप Moti Hari नहीं जाएंगे और उन्होंने जब लिख कर कह दिया कि मैं तो छोड़ कर Moti Hari को नहीं जाओंगा जब तक चंपारन के लोगों के best लिए काम नी करूंगा तो इसका उत्तर क्या होगा ब्लाक विट्लॉयर्स नो clients no peasants तो इसका उत्तर होगा पेंजंस का मतलब होता है कि फार्मर्स क्योंकि वह उनकि लड़ने के लिए आई थे आप मैं वापी इस से कह देती हूं बहुत दिन हो गए हाठ मुल्टिपल चैन इस तरीके से ब्लॉक बनाएगा और इसके अंदर ही आप उत्तर लिख दीजिएगा तीचर इसमें करेक्ट करके जो होंगे जो क्रॉस होंगा वो उसके टोटल लंबर्स आपको दे देंगे तो आपको पूरा लिखने की आवशकता नहीं है ऐसे ब्लॉक बनाकर आप आंसर दे करें ठीक है? Thank you.